नमस्कार, राम राम साहब, मैं नरेश कुमार और आप देख रहे हैं DPK news चैनल। पंचायती राज चुनाव का बिगुल बज चुका है, चौसर बीत चुकी है। आज हम पहुंचे हैं दौसा जिले में बांदीकुई जिला परिषद सदस्य वार्ड संख्या सत्ताईस से रविंद्र जी बैरवा हमारे साथ हैं, कांग्रेस के उम्मीदवार हैं। इनसे जानते हैं क्या क्या विकास के मुद्दे हैं और किन किन विकास के मुद्दों पर वह चुनाव लड़ रहे हैं। तो सर, सबसे पहले आपका स्वागत है, पूरा परिचय।
मैं रविंद्र बेरवा, जिला परिषद सदस्य दौसा से वार्ड नंबर 27 से कांग्रेस पार्टी से प्रत्याशी।
सर, मैं राजनीति की बात करूं, इससे पहले आपकी राजनीति की शुरुआत कहां से की आपने?
मैंने राजनीति, मैं ज़मीनी स्तर से काम कर काम करने वाला व्यक्ति हूँ। मैं सोशल से जुड़ा हुआ हूँ। इससे पहले मैंने कोई चुनाव नहीं लड़ा है। मैं मैंने जनता की सेवा की है।
पार्टी में आपके पास कोई पद?
नहीं, मैं एक छोटा सा सिपाही हूँ पार्टी का और मैंने जनता के लिए पद की मैंने कभी लालसा नहीं रखी। मैंने मेरे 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 से जो जितना हो पाया मैंने जनता की सेवा की है, पार्टी की सेवा की है।
रविंद्र जी, जब चुनाव आते हैं मतदाताओं को रिझाने के लिए बहुत से वादे किए जाते हैं, चाहे शिक्षा हो, चाहे सड़क, चाहे पेयजल। आज मैं बात करूं, आप जहां जनसंपर्क कर रहे हैं वहां की कंडीशन क्या है सड़कों की, चिकित्सा की और शिक्षा की, और आपके द्वारा अगर जीतते हैं तो क्या प्रयास किए जाएंगे?
पिछले बीजेपी शासनकाल की बजाय इस वर्तमान समय में पिछले दो तीन सालों से जब से हमारे विधायक साहब सत्ता में आए हैं, हमारे की हमारी सरकार बनी है, तब से पिछले शासनकाल की बजाय हमारे जो है क्षेत्र की समस्याओं का काफ़ी समाधान हुआ है और हम विकास के पथ पर आगे बढ़ रहे हैं। निश्चित विश्वास हम हमारे विधायक साहब के नेतृत्व में जो समस्याएं रह रही हैं उनका उनसे निजात पाने की कोशिश करेंगे।
आज मैं बात करूं शिक्षा की, बच्चियां ग्रामीण रूरल एरिया में बच्चियां पढ़ नहीं पाती, आगे जा नहीं पाती शिक्षा के क्षेत्र में, उन बच्चों को आगे लाने के लिए आपके द्वारा क्या प्रयास किया जाएगा?
मैं निश्चित रूप से ऐसी जगह कहीं रह रही है तो उनको चिन्हित करूंगा और विशेष तौर पर उनके लिए प्रयास करूंगा कि वहाँ के बच्चों को, जो हमारी बालिकाएं हैं, छोटी छोटी बच्चियां हैं, उनको सुविधाएं मिल सके और वो अपने पढ़ाई के प्रति जागरूक हो सके और अपना करियर पढ़ाई में बना सके।
आज युवा पीढ़ी की बात करें, युवा जो वर्ग है वो नशे की गर्दिश में जा रहा है। आज पूरे rajasthan की बात कर लेते हैं, इन बच्चों को समझाने के क्या प्रयास किए जाएंगे, क्या करेंगे आप?
हमारे साथी के द्वारा हमारे साथियों के द्वारा नशा मुक्ति अभियान चलाया जा रहा है और मैं भी उसका सदस्य हूँ। शराबबंदी आंदोलन के मैं भी सदस्य हूँ उसका। हम प्रयास कर रहे हैं हमारे युवा जो है इस लत में, इस जो भी इस युवा है इस लत लगी हुई है वो इस लत को छोड़े और अच्छा जीवन जीवे।
आज बात करें ग्रामीण क्षेत्रों में, आप भी किसान हैं, किसानों की बात करूं, आवारा गोवंश बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, आपके द्वारा किसानों को निजात पाने के लिए क्या प्रयास किया जाएगा?
देखो, नगर पालिका क्षेत्र में तो टेंडर प्रक्रिया होती है, नगर जो टेंडर प्रक्रिया होती है और उसमें टेंडर प्रक्रिया के जरिए प्रक्रिया के जरिए जो आवारा जानवर घूमते हैं उनको छोड़कर, उनको पकड़ करके गौशाला वगैरह में एडजस्ट कर दिया जाता है।
आज मैं बात करूं आपके विकास की, अन्य क्या क्या विकास के मुद्दे हैं, क्या सुविधाओं के तहत आप चुनाव लड़ रहे हैं?
उन क्षेत्रों को चिन्हित करके जहां रोड, पानी, लाइट और शिक्षा से जो क्षेत्र वंचित हैं, मैं कोशिश करूंगा उन क्षेत्रों में हमारे विधायक साहब के सहयोग से, विधायक साहब के मार्गदर्शन से हम कोशिश करेंगे कि उन क्षेत्रों में पूरी सुविधाएं पहुंचाने की कोशिश करेंगे।
आपके सामने अन्य उम्मीदवार भी हैं, जनता आपको ही क्यों चुनाव करे, क्या कारण रहेगा?
मैं प्रयास करूंगा जनता के बीच में जाकर के जनता का विश्वास जीतने की कोशिश करूंगा और मैं विश्वास दिलाता हूं जनता को कि मैं जनता ज़मीन स्तर पे काम करूंगा, एक बेटा एक सेवक बन के काम करूंगा उनका।
जनता से क्या अपील करेंगे, क्या संदेश देना चाहेंगे?
जनता से मैं अपील करूंगा कि एक योग्य उम्मीदवार, योग्य व्यक्ति को चुने, जागरूक व्यक्ति को चुने, शिक्षित व्यक्ति को चुने, किसी के बहकावे में नहीं आए। बीजेपी सरकार के द्वारा जिस तरीके से हमें परेशान किया जा रहा है, आज किसानों को बैठे हुए दस महीने हो गए हैं, लगभग एक हज़ार से ज़्यादा किसान मर चुके हैं, लेकिन बीजेपी की सरकार के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ा। इसलिए लोग इनके झांसे में नहीं आए और कांग्रेस पार्टी के पक्ष में मतदान करें।
आज बढ़ती महंगाई के बारे में बात करें तो क्या कहना चाहेंगे?
मैं तो यही कहना चाहूँगा, 2013 में तत्कालीन जो है सरकार के मनमोहन जी की सरकार थी, उस समय से पहले जो ये नरेंद्र मोदी और इनके जो नेता, साथी नेता थे, इनके द्वारा जो जनता को झूठे वादे किए गए थे, गुमराह किया गया था, और ये वो लोग थे जो झूठे वादे और गुमराह करके कहीं धरना प्रदर्शन करते थे, कहीं रोड पे बैठ जाते थे, कहीं नग्न प्रदर्शन करते थे। आज वो लोग शायद उनका ज़मीर मर चुका है, वो लोग भूल चुके हैं कि उन्होंने क्या क्या वादे किए। मैं इनसे निवेदन करूंगा आपके माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से, कि एक बार वो जो 2013 से पहले उन्होंने जो स्टेटमेंट दिए हैं चैनलों पर, वो उनको एक दिन बैठ करके शांतिपूर्वक सुने और उन पर मनन करें, तो शायद उनको कुछ महसूस होगा, उनका ज़मीर जगेगा। जिस तरीके से उस समय पेट्रोल और डीजल के भाव लगभग पचपन से साठ रुपये लीटर हुआ करते थे, आज वही भाव एक सौ दस और एक सौ पंद्रह लीटर रुपये लीटर के भाव से पहुंच गए हैं, मतलब जस्ट डबल हो चुके हैं, लेकिन इनका इनके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। जनता परेशान है, पेट्रोल के भाव बढ़ चुके हैं, डीजल के भाव बढ़ चुके हैं, इनसे ट्रांसपोर्ट महंगा हो गया है, इसका इफेक्ट सीधा सीधा जनता के ऊपर पड़ा है। दूसरी तरफ देखा जाए तो एक आपने कहावत सुनो सुनी होगी कि भूंगड़े डालकर बंदर पकड़ना, ऐसा सेम काम इन्होंने बीजेपी की सरकार, नरेंद्र नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने किया है। उस समय 2013 से पहले जो जब रसोई गैस सिलेंडर के दाम तीन सौ साठ रुपये पर सिलेंडर हुआ करते थे, तब ये प्रदर्शन करते थे। आज रसोई गैस के दाम लगभग नौ सौ रुपये पर सिलेंडर पहुंच चुके हैं। नरेंद्र मोदी जी द्वारा सब्सिडी का लालच दे करके हमारे लोगों को, जो गरीब लोग तबके के लोग थे, सभी को सिलेंडर उपलब्ध कराने की कोशिश की गई है ना। उसके बाद में जब लोगों ने सिलेंडर ले लिए तब सब्सिडी का ख़त्म कर दी गई। तो इसलिए इन्होंने भूंगड़े डालकर बंधन पकड़ने की, जो बंदर पकड़ने का काम किया है।
सर मैं बात करूं rajasthan की, कहीं ना कहीं कांग्रेस भी दो गुटों में बटी नजर नहीं आ रही आपको?
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, हम एक हैं, एक थे, एक रहेंगे।
कांग्रेस अगर rajasthan में कांग्रेस सरकार है, दौसा जिले की बात करें तो क्या देखते हैं, जिला प्रमुख किसे देखते हैं?
देखो, मैं आपको इस बात का विश्वास दिलाता हूं कि दौसा ज़िले में जिला प्रमुख कांग्रेस पार्टी का ही बनेगा। हम पूरा प्रयास करेंगे कि हमारा बहुमत आए और हमारे बहुमत आकर के हम अपना कांग्रेस पार्टी का जिला प्रमुख बनाएंगे।
अभी कुछ ही दिन पहले सचिन पायलट जी आए थे, क्या संजीवनी दे के गए हैं इस एरिए में?
पायलट साहब कांग्रेस पार्टी के सच्चे सिपाही है, सच्चे नेता हैं। हम उनके द्वारा हमें जो दिया गया संकेत दिए गए हैं कि कांग्रेस पार्टी को जिताएं, कांग्रेस पार्टी के पक्ष में मतदान करें, कांग्रेस पार्टी की सरकार में भागीदारी बनाएं और जिला प्रमुख और प्रधान क्षेत्र में कांग्रेस पार्टी का बनाएं।
धन्यवाद। जय थे हमारे साथ वार्ड नंबर 27 से जिला परिषद सदस्य है कांग्रेस के उम्मीदवार रविंद्र जी बेरवा, जिन्होंने बताया कि चौमुखी विकास किया जाएगा, चाहे शिक्षा चिकित्सा पेयजल संबंधी विकास के कार्य किए जाएंगे। जय तो आने वाला समय ही बताएगा कि जनता ने किसे चुना है। तब तक के लिए देखते रहें DPK news चैनल। मैं नरेश कुमार, कैमरा पर्सन महावीर प्रसाद खंड के साथ।